देश का सबसे बड़ा अच्छा वकील Manish Tewari किसे मानते हैं? देश का सबसे अच्छा वक्ता आप किसे मानते हैं? सबसे अच्छा बोलने वाला नेता, बेस्ट पॉलिटिकल माइंड हिंदुस्तान में आप किसका मानते हैं? देश का best chief minister Manish Tewari किसे मानते हैं? देश का बेस्ट प्राइम मिनिस्टर किसे मानते हैं? बेस्ट Congress अध्यक्ष Manish Tewari के हिसाब से कौन रहा? देश का सबसे मेहनती नेता मनीष जी किसे मानते हैं? सबसे जुझारू नेता आप किसे मानते हैं? दिल्ली का बेस्ट सीएम आप किसे मानते हैं अब तक का? Arvind Kejriwal को 10 में से कितने नंबर देते हैं सीएम के तौर पर? नमस्कार, आप देख रहे हैं News 24, मैं हूं Manak Gupta. आज Chai Wala Interview पूर्व केंद्रीय मंत्री और आनंदपुर साहब से Congress के सांसद Manish Tewari का, जो कि एक जाने माने वकील भी हैं और अपने जुझारू रुख रवैये के लिए पूरे देश में मशहूर हैं। बहुत स्वागत Manish Tewari Chai Wala Interview में।
बहुत बहुत धन्यवाद मानक जी। आपके चाय वाले इंटरव्यू में मैं आज कॉफ़ी पी रहा हूँ।
<laughs> कॉफी पियेंगे, मैं चाय पीऊंगा। दरअसल इस शो का फॉर्मेट ही ऐसा है कि आराम से रिलैक्स्ड कॉन्वर्सेशन होता है। आप कॉफी पीजिए, मैं चाय पीऊंगा, लेकिन सवाल जरूरी नहीं है कि इतने अच्छे अच्छे होंगे।
<laughs> चलो
क्या माहौल लग रहा है, कौन जीत रहा है इस बार का चुनाव? तो चुनाव सिर पर आ गया मनीष जी, क्या लग रहा है?
<clears throat> देखिए, 2024 का चुनाव है वो इस देश के लिए एक बहुत निर्णायक चुनाव है। और आ, मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस देश की जो कल्पना है, ये चुनाव इस देश की कल्पना का स्वरूप तय करेगा। और मैं आपको इसका थोड़ा सा उल्लेख करता हूँ। देखिए, 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ तो उस आज़ादी से या आज़ादी के साथ जो बंटवारा हुआ, जिसको पंजाबी में उजाड़ा कहते हैं, उसमें से तीन चीज़ें निकली। वो तीन चीज़ें ये थी इस्लामिक पाकिस्तान और भारत के दो ख्याल। एक ख्याल जो ये मानता था कि धर्म के नाम पे विभाजन के बावजूद जिस भारत की हम संरचना करेंगे उसमें धर्म, जात, मज़हब, प्रांत से ऊपर उठ के सब लोगों को एक बराबरी का दर्जा दिया जाएगा। और उसी बात को आ, भारत के संविधान में जो आज़ादी के आंदोलन में लोग शरीक थे और जो संविधान के निर्माता थे, उन्होंने संविधान में ढाला। भारत की एक दूसरी कल्पना थी जो ये समझती थी कि अगर भारत का विभाजन धर्म के आधार पर हुआ है तो अगर मुसलमान पाकिस्तान बना है तो हिंदू राष्ट्र बनना चाहिए। 60 साल तक जो लोग एक पंथ निरपेक्ष विचारधारा में विश्वास रखते थे वो इस देश के ऊपर काबिज रहे। पिछले 10 वर्ष से जो लोग ये मानते थे कि भारत की जो कल्पना है वो एक दूसरी कल्पना होनी चाहिए, वो सत्ता के ऊपर काबिज रहे। और इसलिए जो 2024 का चुनाव है ये ये तय करेगा कि भारत की कौन सी कल्पना अगले आने वाले कई दशकों तक इस भारत का भविष्य तय करेगी। तो जिसे अंग्रेजी में कहते हैं in many ways we are back to 1947।
ओह, बहुत बड़ी चीज कह रहे हैं मनीष जी। हम एक बार फिर से 1947 वाले <laughs> दो राहे पर खड़े हैं और हमें चुनना है कि इधर जाना है, पाकिस्तान की तरफ जाना है या अच्छा हिंदुस्तान के अंदर ही किस तरफ जाना है।
बिल्कुल। बिल्कुल। नहीं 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 देखिए, वो, वो तो वो तो जो बंटवारा था या उजाड़ा था वो तो हो गया।
अच्छा, मैं समझ गया, ओके, वो तो हो गया, राइट,
तय ये करना है कि भारत की कौन सी कल्पना में ये देश विश्वास करता है।
ओके, ऑल राइट। आपको क्या लग रहा है किस तरफ जा रहा है हमारा देश इस चुनाव में? क्योंकि 14 और 19 के नतीजे अगर देखें और इस बार के सारे सर्वे और जैसे कुछ पार्टनर्स भी छोड़ के इंडिया गठबंधन से एनडीए में गए, आपकी पार्टी के नेता भी जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि सबको लग रहा है इस बार 400 पार होने वाला है।
देखिए, मेरा ये मानना है कि ना तो सर्वे चुनाव तय करते हैं, ना विश्लेषण और विशेषज्ञ चुनाव तय करते हैं। चुनाव तय करते हैं इस लोग इस, इस, इस मुल्क की जनता। 1977 में जब पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने चुनाव की घोषणा की थी तो कोई ये मानने के लिए तैयार नहीं था कि चुनाव का जो नतीजा है वो उनके अनुकूल नहीं आएगा। जो चुनाव का नतीजा था वो आपके सामने था और इसलिए इस, इस सवाल का जो जवाब है कि 2024 के चुनाव के नतीजे क्या होंगे, एक बारी जब चुनाव की घोषणा हो जाए,
उसके बाद।
मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट लग जाए, उसके बाद आप देखिएगा कि क्या माहौल बनता है।
पर आप तो आनंदपुर साहब से दोबारा चुनाव लड़ने जा रहे हैं, मेरे ख्याल से इसमें तो अब किसी को कोई शक होना नहीं चाहिए। मनीष जी।
देखिए, मैं पिछले पाँच साल से उस इलाके की नुमाइंदगी कर रहा हूँ और मुझे इस बात का फ़ख्र है कि श्री आनंदपुर साहिब वो धरती है जहाँ पे खालसा पंथ की संरचना हुई। तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे को श्री गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने वहाँ पे आ, खालसा पंथ की सिर्जना की थी और पिछले पाँच साल से मुझे ये मान प्राप्त है कि मैं आ, उस धरती की नुमाइंदगी हिंदुस्तान की लोकसभा में करता रहा हूँ और आ, मेरी ये उम्मीद है कि मुझे दोबारा लड़ने का मौका दिया जाएगा।
ओके, यानी मनीष जी एक बार फिर चुनाव में कूदने के लिए तैयार है। पर आपकी पार्टी लगता है आपको कि 52 से कुछ इस बार बढ़ेगी, क्योंकि अलायंस में जितनी सेक्रीफाइसेस करने पड़ रहे हैं, आम आदमी पार्टी को दिल्ली की 4 सीट देनी पड़ी, अभी अनाउंसमेंट हो ही रहा होगा, खबर आ रही है गुजरात में 2 सीट देनी पड़ रही है, हरियाणा में भी शायद 1 सीट देनी पड़ रही है, चंडीगढ़ शायद आपको मिलेगी, Congress को मिल रही है।
देखिए, ऐसा है कि जब गठबंधन होते हैं तो उसमें लेन देन तो होता ही है क्योंकि गठबंधन का मतलब ही लेन देन है कि आप एक दूसरे के साथ जब बातचीत करते हैं तो बातचीत तो तभी मुकर्रर होती है ना जब आप आ, किसी निष्कर्ष पर पहुंचते हैं, और उस निष्कर्ष तक पहुंचने के लिए आपको कुछ देना पड़ता है, कुछ लेना पड़ता है। और जिस गठबंधन का आप जिक्र कर रहे हैं, अगर वो गठबंधन दिल्ली में होता है या हिंदुस्तान के बाकी इलाकों में होता है, वो गठबंधन सही रहेगा। और बाकी राज्यों में भी, अब जैसे उत्तर प्रदेश में गठबंधन हो गया है समाजवादी पार्टी के साथ, तमिलनाडु में डीएमके के साथ गठबंधन है, केरल में Congress और जो वामपंथी हैं वो अलग-अलग लड़ते रहे हैं, चाहे राष्ट्रीय स्तर के ऊपर वो फिर एक बार इकट्ठे हो जाते हैं पंथ निरपेक्षता की बात पे और बाकी चीज़ों के ऊपर। तो हर हर सूबे के अपने अलग-अलग समीकरण हैं।
इससे मिक्स सिग्नल आपको लगता है नहीं जाएगा जनता के बीच कि आम आदमी पार्टी और Congress पंजाब में एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं, दिल्ली में साथ लड़ रहे हैं, हरियाणा में साथ लड़ रहे हैं, गुजरात में साथ लड़ रहे हैं, गोवा में साथ लड़ रहे हैं, चंडीगढ़ में साथ लड़ रहे हैं,
देखिए, पंजाब की परिस्थिति आ, कुछ अलग है और वो परिस्थिति इसलिए अलग है कि आम आदमी पार्टी सरकार में है और Congress पार्टी वहाँ पे मुख्य विपक्ष है। तो अगर जो सत्ता पक्ष है और विपक्ष है वो ही मिल जाएंगे तो ये तो लोकराज के ऊपर इसका बहुत गलत असर पड़ता है।
वही मिल जाएंगे। हाँ, पर जनता में संदेश कैसा जाएगा? BJP तो रोज यही कहती है कि बताइए पंजाब में एक दूसरे को गाली देंगे और दूसरी जगह मिलकर लड़ेंगे, सबको पता लग जाएगा सत्ता के लिए एक साथ आए हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का ये कहना बहुत ज़्यादा ही अटपटा लगता है और मैं उसका उदाहरण देता हूँ। जिस जम्मू कश्मीर राज्य को भारतीय जनता पार्टी ने तोड़ा और पहली बार इतिहास में एक राज्य को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया और लद्दाख को अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया, उसी जम्मू कश्मीर में जब पीडीपी के साथ इन्होंने सरकार बनाई और आपके अगर मेरे को तारीख सही से याद है, आ, दो मार्च शायद 2015 को जो एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम इन्होंने तय किया था, उसमें पहली चीज़ ये लिखी गई थी कि जम्मू कश्मीर का जो संवैधानिक ढांचा है उसके ऊपर कोई प्रहार नहीं किया जाएगा। ये 2015 ने मैं कहा, 2019 में क्या हुआ <laughs> ये आपके सामने है। अच्छा, और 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 विचित्र बात ये है कि आप जिस Nitish Kumar को कल तक गाली निकालते रहे, <laughs> उसको अल्टू राम पलटू राम पत्नी क्या राम कहते रहे, या नहीं नहीं नहीं, और आज आज क्या कहते हैं आप, फिर क्या कहते उसके साथ सरकार बना के बैठे हैं।
अब वो आपके लिए पलटू राम हो गए।
तो इसलिए अगर भारतीय जनता पार्टी किसी को नैतिकता का पाठ पढ़ाने की कोशिश करती है तो पहले उनको अपने गिरेबान में झांक के देख।
पर नुकसान तो आपका हो गया ना इस गठबंधन का। Nitish Kumar चले गए, जयंत चौधरी चले गए, गठबंधन तो कमजोर हुआ है ना मनीष जी।
देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि जब अवाम एक बार तय कर लेता है कि उसको सरकार बदलनी है, तो ये जितने गठबंधन हैं, ये जितने समीकरण हैं, इनका कोई मतलब नहीं रहता। वो एक फैज़ अहमद फैज़ का बहुत बड़ा, बहुत अच्छा शेर है कि जो दिल लगाने का ढब जानते हैं, जो दिल लगाने का ढब जानते हैं, वो तरकीब वरकीब सब जानते हैं। <laughs> और जो तरकीब वरकीब सब जानते हैं, जो तरकीब वरकीब सब जानते हैं, वो ना दिल जानते हैं और ना ढब जानते हैं।
क्या बात है।
You see, those who know the machinations and the manipulations, they neither understand the essence nor do they understand the soul.
मैं मैं तो समझता था कि आप सिर्फ राजनीति और कानून की किताबें पढ़ते हैं, आप ये शेरो शायरी भी पढ़ते हैं, करते हैं क्या मनीष जी?
So इसलिए इसलिए देखिए, हमारे घर में परंपरा थी, क्योंकि आ, आ, मेरे जो स्वर्गीय पिताजी थे वो लेखक होने के साथ साथ प्रोफेसर थे कंपैरेटिव मॉडर्न इंडियन लिटरेचर के, पर लेखक होने के साथ साथ वो शायर भी थे और जो उनकी किताबें थीं उनको साहित्य अकेडमी के कई पुरस्कार मिले थे। तो एक हमारे घर में आ, संस्कृति का, म्यूज़िक का, आ, शायरी का, एक कल्चर का माहौल रहता था, तो उसका थोड़ा बहुत क्या कहते हैं गलत असर शायद मेरे पे पड़ गया होगा।
गलत असर नहीं। तो INDIA Alliance आपके हिसाब से, मुझे पता है कि आप बहुत संभल कर बोलेंगे इस पर, INDIA Alliance फिर भी आपके हिसाब से, आपने कहा ना अभी जब जनता तय कर लेती है सरकार बदलनी है, फिर कुछ सामने नहीं आता। लग रहा है इस बार इंडिया गठबंधन की सरकार आ रही है और ये सरकार मोदी सरकार जा रही है।
देखिए, <clears throat> एक बार जैसे मैंने पहले कहा, चुनाव की घोषणा हो जाए, मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट लग जाए और लोग एक बार चुनाव के बारे में सोचना शुरू करें, जैसे मैंने पहले कहा, क्योंकि अटेंशन स्पैन बहुत कम है और एक बहुत बड़ी विडंबना है। देखिए, मैंने पिछले दस साल में एक अजीब सा ट्रेंड देखा है कि भारतीय जनता पार्टी चाहे प्रदेश हो और चाहे देश हो, अपनी परफॉर्मेंस पे चुनाव नहीं लड़ती। भाई, आप अगर सरकार में रहे हैं तो आपका ये उत्तरदायित्व तो नहीं बनता कि जो आपके किए हुए काम हैं आप उसके ऊपर चुनाव लड़ें। और इसका जीता जागता उदाहरण कर्नाटक है। कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, चुनाव किस पे लड़ा गया? बजरंग बली पे। तो ये जो धर्म और राजनीति का एक सम्मिश्रण बनाने की कोशिश की जाती है, जिसको कहते हैं कम्युनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स या पोलिटिसाइजेशन ऑफ रिलीजन, इसका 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 बहुत नकारात्मक दूरगामी प्रभाव इस देश के ऊपर पड़ने वाला है। क्योंकि आप 10 साल से राज कर रहे हैं, आप लोगों को यह जाके बताइए कि आपने 10 साल में क्या किया है। आप अपने ट्रैक रिकॉर्ड के ऊपर चुनाव लड़िए।
लेकिन मनीष जी, आप मेरे ख्याल से खुद भी इस बात से नाराज थे कि Congress पार्टी ने भी वो नेहरूवियन जो पॉलिसी थी वो छोड़ दी है। कुछ कुछ राजनीति और धर्म का मिश्रण आपके नेताओं ने भी किया है। Rahul Gandhi मंदिर मंदिर जाते हैं, प्रियंका गांधी मंदिर मंदिर जाती हैं। सॉफ्ट हिंदुत्व पर Congress पार्टी को भी आना ही पड़ा ना।
देखिए, ऐसा है, ये सॉफ्ट हिंदुत्व और हार्ड हिंदुत्व की बात नहीं है। एक बार मरहूम श्री आर के मिश्रा जी, जो पेट्रियट के एडिटर हुआ करते थे, पेट्रियट अखबार हुआ करता था, लोकसभा के सांसद भी, राज्यसभा के सांसद भी थे, उन्होंने स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी से एक सवाल पूछा था कि आप मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, गिरजाघर क्यों जाती हैं? और उन्होंने उसका बहुत सटीक जवाब दिया था कि बोले मैं हर उस जगह पे जाती हूं जहां पे मेरे लोग जाते हैं। तो जब आपके लोगों की आस्था किसी चीज में है और आप उन लोगों की इज्जत करते हो, तो ये आपका उत्तरदायित्व तो बनता है कि उनकी आस्था में आप शामिल हो। इसका ये मतलब नहीं है कि उस आस्था का उपयोग करो आप अपनी राजनीति के लिए। तो इसलिए किसी की आस्था को एक इज्जत देना, एक मान देना, एक आदर देना, एक सत्कार देना, वो दूसरी बात है, और उसका उपयोग अपने राजनीतिक फायदे के लिए करना वो बिल्कुल अलग बात है।
ओके, पर यह भी अब ज्यादा हो गया ना, पहले नहीं होता था। पहले Rahul Gandhi, प्रियंका गांधी या आपके बड़े नेता नहीं जाते थे ऐसे खुले तौर पर मंदिर, अब ज्यादा शुरू हुआ है ये।
तो जहाँ तक मुझे याद है, और मुझे भी 43 साल हो गए आज Congress पार्टी में, जहाँ तक मुझे याद है कि स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी भी और स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी जी भी जब भी कहीं पे दौरे पे जाते थे, वहाँ पे जो भी कोई धार्मिक स्थान होता था या ऐसी जगह होती थी जहाँ पे लोगों की आस्था जुड़ी हुई है, वहाँ जाके ज़रूर नतमस्तक होते थे।
ओके,
तो ऐसा नहीं है। देखिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू एक दूसरे ख्याल के व्यक्ति थे और उनका जो कंसेप्शन था पंथ निरपेक्षता का, वो कंसेप्शन एक बहुत ही, जिसे मैं कहूँ मेरे हिसाब से तो बिल्कुल ठीक था कि स्टेट क्राफ्ट का मतलब ये है कि there should be a separation between the church and the state, और वो उस बात को पूरी तरह से मानते थे, उनकी आ, उस विचारधारा में पूरी तरह से आस्था थी। पर जैसे जैसे वक्त बदला, वक्त बदलने के साथ साथ ये परिभाषाएं कुछ लचीली नहीं हो गई, पर एक अप्रिसिएशन ज़रूर आया कि हम लोग आ, हम लोगों को आ, उस चीज़ों में या उन चीज़ों में ज़रूर दिलचस्पी लेनी चाहिए, उन आ, आ, उस उन भावनाओं का आदर करना चाहिए जिन भावनाओं से ये मुल्क चलता है।
ओके ओके आपको लगता है इंडिया गठबंधन को या Congress पार्टी को narendra modi के सामने एक प्रधानमंत्री पद का चेहरा मनीष जी देना चाहिए? उससे लड़ाई और दिलचस्प होगी, कुछ टक्कर देखने को मिलेगी लोगों में, क्योंकि जो भी देखता है BJP भी यही पूछती है और लोग भी कहते हैं सामने कौन है, इनका प्रधानमंत्री कौन होगा?
देखिए, ये सवाल 2004 में भी था, जब स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी 2004 का चुनाव लड़ने गए कि वाजपेयी जी के सामने कौन है। बहुत आ, बड़ी शख्सियत थी और उसके बाद 10 साल यूपीए की सरकार रही, वाजपेयी जी के सामने इस तरह से तो कोई नहीं था। ये भी एक बहुत ही विश्लेषण का विषय है और इसके ऊपर एक बहस की ज़रूरत है कि जो हमारा लोकतांत्रिक मॉडल है उसको हमने <clears throat> जो प्रेसिडेंशियल मॉडल में तब्दील किया है वो क्या इस देश के लिए ठीक है? क्योंकि <clears throat> जो वेस्टमिनिस्टर स्टाइल डेमोक्रेसी है वो तो ये कहती है कि भाई <clears throat> सांसद चुने जाते हैं और सांसद फिर अपना अपना नेता चुनते हैं और वो चुनाव इलेक्शन के बाद होता है।
पीएम चुनते हैं।
जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन है <clears throat> उसमें एक व्यक्ति अपने लिए वोट मांगता है और अपनी पार्टी के लिए वोट मांगता है। तो हमने पिछले कुछ सालों में, कुछ दशकों में, कुछ सालों में भी नहीं, कुछ दशकों में ये जो एक हाइब्रिड मॉडल बना लिया है कि ना तो हम पूरी तरह प्रेसिडेंशियल हैं और ना ही हम पूरी तरह जो वेस्टमिनिस्टर मॉडल है उसमें विश्वास रखते हैं। ये एक बड़ी अजीब विडंबना है और किसी समय इसको, इस बहस को एक निष्कर्ष पे लेके जाने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मेरा यह मानना है कि जब आप लोकराज को, डेमोक्रेसी को एक व्यक्ति विशेष के आसपास घुमाना शुरू करते हैं तो अभी आपको ना लगे पर आने वाले समय में उसके परिणाम बहुत नकारात्मक निकलते हैं।
ओके ओके अब मनीष जी, लेकिन कोई तो वजह होगी कि Nitish Kumar, जयंत चौधरी, फिर Congress पार्टी में इतने बड़े-बड़े नेता हाल के दिनों में छोड़-छोड़ के जा रहे हैं। इससे आपको क्या समझ में आता है कि उनको ऐसा लगता है कि इस बार ये सरकार वापस आने वाली है मोदी जी की और इसीलिए वो लोग जा रहे हैं, या आपको लगता है कि वो मिसकैलकुलेट कर गए।
देखिए, देखिए, चुनाव के पहले ये आना जाने का जो दौर है ये लगा रहता है और इसका मुख्य कारण ये है कि भारत की जो राजनीति है या भारत की जो सियासत है वो विचारधारा विहीन हो गई। It has, there has been the death of ideology. तो वो जो एक <clears throat> विचारधारा की सरहद हुआ करती थी, वो विचारधारा की सरहद पूरी तरह से उसका विध्वंस हो गया है।
ये अच्छी बात है बुरी बात है?
देखिए, अब
क्योंकि सबने किया है ये।
मैं वही आपको मैं मैं वही आपको बात कह रहा हूं कि इस सवाल का जवाब देना कि वो अच्छी बात है या बुरी बात है, ये it is not a yes और नो बाइनरी।
हाँ हाँ
सवाल ये ये है कि एक समय था उन्नीस सौ उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ सतासठ तक, जब ये विचारधारा की जो आ, लकीरें थी वो बहुत ही एक जटिल तरीके से खींची हुई थी, और सतासठ के बाद एक नया दौर शुरू हुआ और वो अब इस मकाम पे पहुंच गया है कि उन चीज़ों का अगर मैं कहूँ कोई मतलब नहीं रह गया है, या लोग शायद क्या कहते हैं ना ही उसमें विश्वास करते हैं, ना ही उस चीज़ के बारे में सोचते हैं।
हाँ।
So politics is on the basis of given reality. तो ये है रियलिटी।
हम्म <laughs> सही नहीं। और जाहिर है ना, वैसे भी जब मैं तो सिर्फ अभी दो चार नाम गिनाए हैं, मैं कुछ ऐसे गठबंधन गिना दूंगा और आपने बिल्कुल एक्सेप्ट भी किया। Congress ने शिवसेना के साथ गठबंधन किया, BJP ने पीडीपी के साथ किया, नीतीश जी ने इधर उधर इधर उधर चार बार कर लिया, जयंत चौधरी ने इधर उधर इधर उधर कर लिया, बहुत सारे नेता, अशोक चौहान, मिलिंद देवड़ा, आपके पुराने साथी, इतने पुराने पुराने नेता सब छोड़कर जा रहे हैं। मैंने नेता पार्टी के तौर पर चलिए मान लिया, आइडियोलॉजी नहीं रही, पर इतने सारे नेता आपकी पार्टी से क्यों छोड़कर जा रहे हैं?
<clears throat> देखिए, ये तो सवाल उन्हीं से पूछना पड़ेगा कि भाई वो क्यों छोड़ के गए हैं। आ, इसका जवाब आ, मैं नहीं दे पाऊंगा क्योंकि मैं उनका प्रवक्ता नहीं हूँ। जब आप उनको चाय पे बुलाएंगे तो आप उनसे पूछ लीजिएगा कि उनकी क्या मजबूरियां रही होंगी कि।
But can you relate to them? क्योंकि मुझे याद है जी ट्वेंटी थ्री जब आपकी पार्टी में बना था, आप भी उसका एक हिस्सा थे और आप भी Congress पार्टी में बड़े बदलावों की मांग कर रहे थे। क्या आपको लगता है कि Congress पार्टी में अब ऐसी शिथिलता आ गई है जिसकी वजह से इतना इतनी बड़ी बगावत हुई, इतना बड़ा गुट बना और उसके बाद एक एक करके लोग जाने लगे?
पर इनमें से तो किसी ने नहीं भी मांगा था। जब हम लोगों ने चिट्ठी लिखी थी हाँ। तो इनमें से तो कोई भी नहीं हमारे साथ खड़ा हुआ था। भाई जो आज गए हैं, जिनके नाम ले रहे हो आप, इनमें से तो कोई भी नहीं था। तो अगर इनको तकलीफ थी या इनको लगता था कि भाई बदलाव की ज़रूरत है, तो इन्होंने अपनी बात क्यों नहीं कही?
तो ये पद के लिए गए हैं, लालच में गए हैं मनीष जी,
अब मैं नहीं कह सकता कि किस लिए गए हैं किस लिए नहीं गए हैं, पर जिस चीज़ का आप उल्लेख कर रहे हो या जिस चीज़ की का आप जिक्र कर रहे हो, अगर आ, इनके मन में वो बात थी, मैं ये नहीं कहता कि उनको किसी खत के ऊपर हस्ताक्षर करने चाहिए थे। और मैं ये बात आ, कई बार दोहरा भी चुका हूँ कि खत लिखने की नौबत इसलिए आई थी क्योंकि उस समय कोविड का समय था और जो मिलना था वो मिलना संभव नहीं था, और सिर्फ उस संदर्भ में आ, ये खत लिखा गया था। अगर सामान्य माहौल रहता तो कोई आ, खत लिखने की आवश्यकता ना होती। आ, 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 आम, आमने सामने बात हो जाती जैसे पहले होती रही है।
पर मीटिंग में वो बात तो उठाते ना आप लोग।
तो वो उस बात का बिल्कुल पूरी तरह से एक बतंगड़ बन गया कि भाई आ, पता नहीं कितना बड़ा विद्रोह कर दिया या कितना बड़ा विरोध कर दिया। भाई अगर चिट्ठी किसी ने लिखी थी तो चिट्ठी क्या कहते हैं को प्रधानमंत्री narendra modi को थोड़ी लिखी थी, चिट्ठी तो अपने ही अध्यक्ष को लिखी थी।
हाँ,
तो एक लोकतांत्रिक पार्टी में हर कार्यकर्ता को ये अख्तियार है कि अपनी बात अपने नेताओं से आ, तो कह ही सकता है।
पर आप डाउन, आप डाउन प्ले कर रहे हैं उसको। जो 23 नेता थे उसमें से, उसमें से कई तो एक्चुअली पार्टी छोड़ गए ना, बड़े-बड़े नेता नाम छोड़, बता, कपिल सिब्बल छोड़ गए, गुलाम नबी आजाद चले गए, उसके बाद आपको भी पता है। तो आप ये कह रहे हैं उसका बतंगड़ बना दिया गया, वो बात ही इतनी बड़ी थी मनीष जी। 23 बड़े नेता अगर एक साथ नाराज हो जाएं या अपने,
देखिए कोई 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 नाराज नहीं था, कोई ये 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 बिल्कुल गलत है, क्योंकि उनमें से बहुत से लोग अभी भी Congress में हैं।
हाँ
Congress ने कई लोगों को उसके बाद राज्यसभा में लेके आई है।
भेजा,
श्री मुकुल वासनिक ने उस पर हस्ताक्षर किए थे, वो राज्यसभा में है। विवेक तन्खा ने उसके ऊपर हस्ताक्षर किए थे, वो राज्यसभा में हैं। अखिलेश प्रताप सिंह ने उसके ऊपर हस्ताक्षर किए थे, वो राज्यसभा में हैं। रेणुका चौधरी ने उसके ऊपर हस्ताक्षर किए थे, वो Congress पार्टी उनको राज्यसभा में लेके आई है। तो अगर ऐसी मतलब अगर अगर इसको आप विद्रोह मानते तो फिर पार्टी इन सब लोगों को क्यों राज्यसभा में लेके आती? तो वो कोई विद्रोह नहीं था।
तो क्या मुद्दे क्या थे आपके, क्यों आपने
देखिए ऐसा है, हाँ। एक चिंता थी कि भाई
पार्टी हारे जा रही है, बुरा हाल हो गया,
अगर हम दो बारी लोकसभा का चुनाव हारे हैं तो उसमें कुछ करेक्टिव्स की ज़रूरत है, सिर्फ उस मंशा से।
जैसे क्या मतलब क्या चाह रहे थे आप लोग?
अरे वो तो वो तो वो अब आप क्या कहते हो, जो पूरी चिट्ठी थी अगर आप उसको पढ़ लेते या आप उसको संज्ञान में ले लेते तो उसमें <clears throat> कई चीज़ें जो लिखी गई थी, कई चीज़ों के ऊपर अमल भी आ, अमल भी हुआ है, तो तो अमल भी हुआ है।
काम हुआ भी है, हाँ, चुनाव भी हुआ, खड़गे जी अध्यक्ष भी बने।
तो ये तो चीज़ें पार्टियों में चलती रहती हैं।
ओके, खबर ये आई थी कि आपका भी नाम चला था कि आप भी अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ना चाहते थे, कमलनाथ जी का नाम चला, आपका चला, फिर शशि थरूर लड़े, मल्लिकार्जुन खड़गे लड़े, क्या आप भी लड़ना चाह रहे थे उस टाइम पे?
देखिए ऐसा है कि आ, मैं भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन का अध्यक्ष रहा, मैं भारतीय युवक Congress का अध्यक्ष रहा और पार्टी में बड़े लंबे समय तक रहा हूँ।
हाँ,
मुझे नहीं लगता था कि मेरे में वो क्षमता है कि मैं Congress अध्यक्ष का चुनाव लड़ूं। मुझे अपने बारे में कोई गलतफहमी नहीं है। कई लोगों को अपने बारे में गलतफहमी हो सकती है, पर मुझे अपने बारे में कोई गलतफहमी नहीं है। Congress अध्यक्ष का पद एक बहुत ही जिम्मेवारी का पद है और उस जिम्मेवारी का निर्वहन करने के लिए जिस तरह की क्षमता चाहिए, मैं नहीं समझता था कि मेरे में ये क्षमता है। तो इसलिए ये जो अटकलें लगाई गई थी <laughs> कि मैं चुनाव लड़ना चाहता था, ये तो बेबुनियाद अटकलें थी।
ओके, वो लड़ लिए।
जो चुनाव लड़ना चाहते थे वो लड़ लिए। <laughs>
पर Congress पार्टी की इस बुरी हालत के लिए मनीष जी आप 40 साल से देख रहे हैं, कहां आ गए? आज बावन सीटों पर आ गए, दो तीन राज्यों में सरकार रह गई। क्यों हो रहा है ऐसा?
देखिए देखिए आपको सियासत को एक व्यापक परिप्रेक्ष्य में देखने की ज़रूरत है। राजनीतिक दलों की ज़िंदगियों में ऐसे दौर आते हैं जब ऐसा लगता है कि वो बिल्कुल सिंगड़ गई हो या सिमट गए हों और उसके बाद फिर वो फल फूल जाते हैं। आपको याद होगा यही भारतीय जनता पार्टी जो 10 साल से शासन में है, उनकी दो सीट थी लोकसभा में, महज दो सीट थी लोकसभा में। मैं 2010 की बात करूं, 2010 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार सिर्फ इस देश में तीन राज्यों में थी, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में और मध्य प्रदेश में, और शायद क्या कहते हैं कर्नाटक में।
कर्नाटक में भी थी, आती रही, हाँ,
कर्नाटक में सरकार बिल्कुल जा, जाने की कतार पे थी। आज भारतीय जनता पार्टी
सत्रह राज्यों में।
सत्रह राज्यों में है और कई राज्यों में तो गठबंधन से है। तो अगर आप इस घटना चक्र को या इस घटनाक्रम को एक व्यापक परिप्रेक्ष्य में देखें तो ये राजनीतिक दलों की जिंदगी में ये एक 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 साइकिल है और इससे घबराने की जरूरत नहीं
ओके, आप भी मानते हैं यूपीए सरकार बढ़िया चल रही थी, आप उस सरकार में मंत्री रहे, सांसद भी रहे, कुछ गलतियां ऐसी हुई यूपीए टू में खासतौर से जिसकी वजह से इतनी बुरी हार हुई और वहां से उबरने का आपको मौका ही नहीं मिला।
है। <clears throat> देखिए
आपने कुछ शायद लिखा भी है ना, वो कम्युनिकेशन में कुछ हेजिटेंसी थी आपकी यूपीए की टू सरकार में जिसका नुकसान हुआ।
देखिए देखिए ऐसा है, <clears throat> UPA की सरकार के खिलाफ एक बहुत बड़ा षड्यंत्र हुआ था और वो षड्यंत्र दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि उस समय के जो कॉम्प्ट्रोलर और ऑडिटर जनरल थे, ये उनकी रहनुमाई में हुआ। एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ के घोटाले का इल्ज़ाम, गलत बेबुनियादी इल्ज़ाम अगर आप किसी सरकार के ऊपर लगाते हैं जिसकी आज तक पुष्टि नहीं हो पाई है, जब उस आ, आ, मामले को अदालत के सामने रखा गया, अदालत ने सबको बरी कर दिया, पर उसके कारण जो एक परसेप्शन बना और आज 10 साल हो गए, आज 14 साल हो गए। मुझे आप ये बताइए, जो टू जी घोटाला था, <coughs> शायद आप लोग भी पत्रकारिता में थे उस टाइम, उस समय आप दिखाते थे कि कितने ज़ीरो हैं, इतने ज़ीरो गिने भी नहीं जा सकते हैं वो स्क्रीन के ऊपर कि ज़ीरो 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 ज़ीरो। क्या हुआ? आज 10 साल बाद किस अदालत ने किसको दोषी ठहराया है? किसी को नहीं।
पर आप वो परसेप्शन की लड़ाई हार गए ना, ये तो आप मानेंगे
सो, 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 पर मैं, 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 वही, मैं वही बात ये कह रहा हूं कि अगर ये इल्ज़ाम हमारे कोई राजनीतिक प्रतिद्वंदी लगाता तो वो बात और थी, पर क्योंकि एक संवैधानिक संस्था द्वारा लगाया गया इल्ज़ाम था और जो आज तक प्रमाणित नहीं हुआ, उसका एक बहुत बड़ा खामियाजा यूपीए की सरकार को भुगतना पड़ा, जिससे वो सरकार उस 4 साल में इतना काम करने के बावजूद भी, आ, उभर नहीं पाई। मैं <clears throat> जब इसके ऊपर संयुक्त संसदीय समिति बनी कि, आ, 1998 से लेकर 2009 तक जो संचार क्षेत्र है उसमें जो जो घटनाएं हुई हैं, आ, उसकी, उसका जायज़ा लेने के लिए, उसमें एक बहुत लंबा क्रॉस एग्जामिनेशन C and ए जी का मैंने किया था और मैंने <clears throat> Lok Sabha से कई बार अनुमति मांगी कि उसका जो वर्बैटम है उसका मेरे को छापने का मौका दे दीजिए, पर लोकसभा, हाँ, लो-, लोकसभा का ये कहना था कि वो प्रिविलेज्ड कम्युनिकेशन है और नो, उस प्रिविलेज को मैं तोड़ना नहीं चाहता था।
पब्लिक में,
पर अगर कोई किसी उस वर्बैटम को पढ़े, अगर, आ, लोकसभा की लाइब्रेरी में वो अवेलेबल हो, तो बिल्कुल साफ हो जाएगा कि वो जो रिपोर्ट सी एंड ए जी द्वारा दी गई थी उसका ना सर था और ना पैर थे। It had, it had, it, it, it didn't even have feet of clay.
पर इतना तो पर ये तो मानेंगे ना आप, जो ऑनस्लॉट था उस समय BJP का, मीडिया का, उसको आप हैंडल नहीं कर पाए ढंग से, फिर इधर आंदोलन शुरू हो गए।
देखिए, देख, देखिए, देखिए उसका आधार क्या था। अगर ये बात मीडिया कहती या ये बात भारतीय जनता पार्टी कहती या हमारे राजनीतिक प्रतिद्वंदी कहते, उसका कोई औचित्य नहीं था। इस बात के ऊपर निर्भर करता है कि कौन कह रहा था, और ऐसी गैर जिम्मेदारी का तकाजा एक संवैधानिक संस्था से हमको नहीं था। और इस बात की तय में किसी ने जाने की कोशिश नहीं की कि अगर वो रिपोर्ट पूरी तरह से बेबुनियाद थी, जो प्रमाणित हो गया है जब वो अदालत में गई, कुछ, आ, कुछ प्रूव नहीं हुआ, सारे लोग, आ, उसमें बरी हो गए, तो इसके पीछे मंशा क्या थी, ये कभी जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं या पत्रकार हैं उन्होंने भी पता करने की कोशिश नहीं की।
पर यूपीए की सरकार में, ये तो आपने भी कहा है, मोर काइनेटिक रिस्पॉन्स, अगर मैं एकदम स्पेसिफिक ठीक आपको कोट कर रहा हूं तो 2008 में जो मुंबई हमला हुआ था उसके बाद हमारे देश को पाकिस्तान को और करारा जवाब देना चाहिए था जो हमने नहीं दिया। मैं उसी कॉन्टेक्स्ट में बता रहा हूं कि क्या आपको लगा कि कहीं यूपीए 1 और 2 में थोड़ा अग्रेशन कम था या जैसे डिसाइसिव स्टेप्स लेने चाहिए थे कुछ, वो नहीं लिए गए,
<clears throat> मैं आपका बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने ये सवाल पूछा। देखिए, दिक्कत ये होती है कि जब 300 सफ़े की किताब में से एक लाइन उठाकर उसको तोड़ मरोड़ के प्रस्तुत किया जाए तो उसके नतीजे यही निकलते हैं कि आपने कहा कि काइनेटिक रिस्पॉन्स होना चाहिए था। देखिए, जब भी आप कोई आ, कदम उठाते हैं, उस कदम से आप क्या अपेक्षा करते हैं वो मंशा आपकी साफ होनी चाहिए। 1978 से पाकिस्तान भारत के खिलाफ एक प्रॉक्सी वॉर चला रहा है, पहले पंजाब, फिर कश्मीर, फिर आ, बाकी देश में। तो जब भी हम कोई कदम उठाते हैं, उस कदम का पाकिस्तान के परिप्रेक्ष्य में उद्देश्य ये है कि जो उनके डीप स्टेट है, जो ये क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म करती है, ये आतंकवाद को बढ़ावा देती है, वो सारे जो ग्रुप्स हैं, लक्ष्य जितनी तंजीम हैं, लश्कर तैयबा हो गई, जैश मोहम्मद हो गई, जो बाकी तंजीमें हैं उनको हथियार देती है, उनको ट्रेनिंग देती है, उसका बिहेवियर बदला जाए। तो 26/11 के बाद उस समय की जो सरकार थी डॉक्टर मनमोहन सिंह की, उन्होंने ये तय किया कि हम क्या कहते हैं एक अंतर्राष्ट्रीय कूटनीतिक मुहिम के द्वारा पाकिस्तान को आइसोलेट करेंगे, और वो मुहिम कामयाब हुई क्योंकि 2008 के बाद उस तरह का हमला भारत के ऊपर नहीं हुआ उरी तक, जब उरी की घटना होती है। 2019 में जब पुलवामा की घटना हुई तो जो वर्तमान सरकार है उन्होंने बालाकोट की कार्रवाई की। अब बालाकोट की कार्रवाई के बाद भी अगर आप देखें, ये अगर आप पिछले 3-4 महीने आ, के जो जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट्स हुए हैं उसको संज्ञान में लें, कई आतंकवादी हमले हुए हैं। तो बुनियादी सवाल ये है कि जो कदम हमने उठाए या जो कदम इस सरकार ने उठाए, क्या वो पाकिस्तान की डीप स्टेट का जो बिहेवियर है उसको बदल पाए कि नहीं?
वो बदल पाए?
और जहां तक मेरा मानना है कि हम पाकिस्तान की डीप स्टेट का बिहेवियर इसलिए नहीं बदल पा रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क बन गया है जहां पे एक मुल्क के पास फौज नहीं है, एक फौज के पास मुल्क है।
हम्म, ठीक है,
Pakistan is not a country which has a military,
it's military as a country,
it's it's a military which has a country. तो इसलिए <clears throat> जो लोग कहते हैं कि साहब छब्बीस ग्यारह के बाद आपका रिस्पांस वीक था, या बालाकोट के बाद या पुलवामा के बाद इस सरकार का जो रिस्पांस था वो बहुत ही बहुत ही मस्कुलर था, उसका बुनियादी मापदंड ये है कि जो भी कदम आपने उठाए, क्या पाकिस्तान की डीप स्टेट के बिहेवियर में बदलाव आया?
वो स्ट्रांग था, हाँ, उससे मिला क्या? हम्म, आपको लगता है नहीं आया मनीष जी?
और और मुझे नहीं लगता, क्योंकि फिर ये आतंकवादी घटनाएं क्यों हो रही हैं उसके बाद?
तो पहले से तो कम है, पत्थरबाजी खत्म है ऑलमोस्ट।
देखिए दे, देखिए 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 ऐसा है कि it is a question of degrees.
हम्म,
आपकी बात सही है, कोई आ, अब जैसे अगर आप देखें 2003 से लेकर 2013 या 14 तक आ, जब जो सीज फायर वाजपेयी जी ने किया था ऑपरेशन पराक्रम के बाद, और जो 2013-14 तक कंटिन्यू किया, तो क्रॉस बॉर्डर फायरिंग का एक भी इंसिडेंट नहीं था। और उसके बाद 2014, 15, 16 जब तक दोबारा सीज फायर नहीं हुआ, एग्रीमेंट नहीं हुआ, तो जो क्रॉस बॉर्डर फायरिंग के इंसिडेंट्स थे दोनों तरफ से वो बहुत ज़्यादा थे। तो ये ये तो डिपेंड करता है कि आप किस तरह का मापदंड इस्तेमाल करते हैं।
ओके ओके, मतलब इशारों इशारों में आप ये कह रहे हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक से वो हासिल नहीं हुआ जिसका ढोल जिसका ढोल ये सरकार बजाती है।
मैं नहीं नहीं मैं मैं ये कह रहा हूं कि जब भी आप किसी राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ी घटना का विश्लेषण करते हैं तो वो विश्लेषण इस मापदंड पे होना चाहिए कि उसका जो उद्देश्य था। और मेरा मानना है कि कोई भी सरकार <clears throat> जब भी कोई ऐसा कदम उठाती है, उसका उद्देश्य ये होता है कि जो लोग ऐसी नकारात्मक गतिविधियां कर रहे हैं उनके ऊपर अंकुश लगे।
ओके
तो क्या वो अंकुश लगा है? इस चीज का विश्लेषण होना चाहिए।
ओके, और 370 हटाने को लेकर मनीष जी आपका क्या स्टैंड है? क्योंकि आपकी पार्टी हमेशा इस पर ऐसे ऐसा लगता है फंस जाती है ना, आप उसको सपोर्ट कर पाती है 370 हटाने के फैसले को, और ना ये कह पाती है कि नहीं, जैसे चिदम्बरम जी ने कह दिया था हमारी सरकार आएगी तो हम तो इसे वापस ले आए।
देखिए अब देखिए देखिए अब उच्चतम न्यायालय का इस पर फैसला आ गया है, अब इस बहस का कोई औचित्य नहीं रहता। ये अब एक बार उच्चतम न्यायालय ने एक फैसला दे दिया है, तो अगर आप संवैधानिक मर्यादा में विश्वास रखते हैं अगर आप ये मानते हैं कि लोकतंत्र में जो संस्थाएं हैं, आ, उन संस्थाओं की जो एक मान्यता है वो बरकरार रखनी ज़रूरी है, तो उसके बाद ये एकेडमिक बहस हो जाती है।
ओके,
तो ये बहस तब तक रेलेवेंट थी जब तक उच्चतम न्यायालय का फैसला नहीं आया था।
ठीक है,
तब एक बार फैसला आ गया है, वो बात अब ख़त्म हो गई।
ओके। मनीष जी, बहुत चर्चा चलती है कि 2014 के चुनाव में आप चुनाव क्यों नहीं लड़े? हालांकि आपकी तबीयत खराब थी, वो सारी रिपोर्ट्स आई, उनको सबने कवर भी किया, लेकिन आप पर आरोप BJP और आपके विरोधी ये लगाते हैं कि उस समय मोदी की ऐसी लहर चल रही थी कि Congress के बड़े-बड़े नेता चुनाव लड़ने से बच रहे थे और आप भी शायद इसीलिए 2014 में चुनाव नहीं लड़े।
देखिए, बेबुनियाद है, गलत है, आ, बिल्कुल आ, बिल्कुल गलत है। और इस चीज़ का <clears throat> मैंने कई बार आ, उल्लेख किया है। जो आपने बात पहले कही थी कि हाँ, उस समय कुछ मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, और जब आप चुनाव का मैदान छोड़ते हैं तो उसकी आ, दस तरह की अटकलें लगती हैं कि साहब क्या कहते हैं, डर गए, भाग गए। मैं जो 2019 का चुनाव दोबारा लड़ा, उसका लड़ने का सिर्फ एक ही मकसद था कि इस बात, ये जो एक भ्रम पैदा किया गया था कि मैं चुनाव लड़ने से डरता हूं, उसको एक पूर्ण विराम लगाने के लिए मैं ये 2019 का चुनाव लड़ा।
इसको ठीक किया जाए।
और मुझे इस बात की संतुष्टि है कि मेरे 43 साल के राजनीतिक जीवन में जो एक धब्बा लगा था मेरे ऊपर कि मैं चुनाव मैदान से चुनाव मैदान से भाग गया, चुनाव लड़ने से डरता हूं, उसको मैं धोने में कामयाब हो गया।
भाग गया। हाँ, 19 में, और 19 में तो और बड़ी लहर थी, उसमें तो जीत के आपने उसको बिल्कुल गलत साबित कर भी दिया।
क्योंकि सो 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 इसलिए इसलिए अब आप किसी के बारे में कोई भी अटकले अटकलें लगा सकते हैं। और आ, ये हमारी राजनीति जिस स्तर पे पहुंच गई है कि आरोप और प्रति आरोप के अलावा, रबिश के अलावा और कुछ बचा नहीं है।
अब मनीष जी, कई बार आप पर यह भी, आपकी तारीफ भी होती है और आपकी पार्टी के नेता आरोप भी लगाते हैं। वो कहते हैं कि मनीष जी, मनीष तिवारी अपने मन की करते हैं, पार्टी लाइन से अलग जाकर भी बयान देते हैं, BJP वाले उस पर फिर तालियां बजाते हैं। जैसे आपने अग्निपथ का जो सेना की स्कीम आई उसका आपने समर्थन कर दिया, जबकि आपकी पार्टी उसका विरोध करती है।
<clears throat> आपने फिर एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है। देखिए, मैंने अग्निपथ का समर्थन नहीं किया था। मैंने समर्थन किस चीज़ का किया था? अगर आप, क्योंकि मैं सामरिक मामलों के ऊपर लिखता हूँ, अगर आप आ, सारी जो दुनिया की फ़ौज है, चाहे अमेरिका की फ़ौज हो, चाहे चीन की फ़ौज हो, चाहे आप रूस की फ़ौज हो, उसको संज्ञान में लिए लें तो जो मिलिट्री बैटलफील्ड है वो मिलिट्री बैटलफील्ड बिल्कुल बदल गया है। ये एक टेक्नोलॉजी और इंटेलिजेंसाइज्ड बैटलफील्ड हो गया है और उसमें जिस तरह की सेना का लेवल आपको मेंटेन करने की ज़रूरत थी आज से 20 साल पहले या आज से 10 साल पहले, उतने लोगों को रखने की ज़रूरत नहीं है। इसका ये मतलब नहीं था कि मैं इस बात का समर्थन कर रहा था कि आप लोगों को कॉन्ट्रैक्ट पे रखिए कि चार साल बाद उनको निकाल दीजिए। मेरा ये कहना था, और जब आ, आ, इसके इस मामले के ऊपर डिफेंस कंसल्टेटिव कमेटी की मीटिंग भी हुई, वहाँ पे भी मैंने ये बात उठाई थी कि अगर आपकी मंशा ये थी कि आप जो फौज का साइज़ है उसको कम करना चाहते हैं, तो ये बात आप सीधी क्यों नहीं कहते? भाई अगर भारत की फौज में आप तिरसठ हज़ार लोग भर्ती कर रहे हैं और 10 साल में इस डेढ़ लाख की फ़ौज को आप घटाकर एक लाख करना चाहते हैं या सेवन हंड्रेड थाउजेंड पे लाना चाहते हैं, क्योंकि हर मुल्क ने जो अपनी स्टैंडिंग आर्मीज़ हैं उनकी जो उसको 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 कम किया है, तो आप सीधी ये बात कहो कि साहब हम साठ हज़ार लोगों को नहीं लेंगे, हम पंद्रह हज़ार लोगों को लेंगे।
कम किया है, हाँ,
मेरा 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 जो कहने का तात्पर्य ये ये था, मैंने अग्निपथ की जो स्कीम है उसका उसका बिल्कुल समर्थन नहीं किया था, क्योंकि मेरा ये मानना है कि इस तरह लोगों को चार साल कॉन्ट्रैक्ट पे लेकर और फिर बाहर करना पूरी तरह से गलत है।
ओके, उसको सपोर्ट नहीं है, ओके,
मेरा ये ये कहना था कि आप बिल्कुल अपनी मंशा स्पष्ट कीजिए, और अगर आपकी मंशा ये है कि आप फौज का साइज कम करना चाहते हैं, वो सरकार का उत्तरदायित्व है कि वो साठ हज़ार लोगों को भर्ती करना चाहती है कि पंद्रह हज़ार लोगों को भर्ती करना चाहती है।
ठीक है,
पर ये जो आपने किया कि जी हम साठ हज़ार लोग भर्ती करेंगे और चार साल में पैंतालीस हज़ार लोग निकाल देंगे, ये गलत है।
ठीक है, हाँ, ओके। अब एक और मुद्दा था, आपके पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने जब भैया वाला एक बयान दे दिया था तो आपने उनका भी खुलकर विरोध कर दिया कि जैसे अमेरिका में ब्लैक्स का होता है, ये तो बिल्कुल वही माइंडसेट है, ये गलत है। तो उस पर भी काफी ये लोग कहने लगे, बताइए मनीष जी मानना पड़ेगा, अपने ही सीएम के खिलाफ उतर गए।
देखिए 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 ऐसा है कि मेरा मेरी जो सियासत रही है वो जात, धर्म, मज़हब, प्रांत से ऊपर उठ के रही है, और मैं संकीर्ण मानसिकता में विश्वास नहीं करता। और मैं ये नहीं कह रहा कि <clears throat> जिस परिप्रेक्ष्य में वो बयान दिया गया हो वो परिप्रेक्ष्य वो बेहतर जानते हैं, पर जहाँ तक मेरा सवाल है, मैं जिस माहौल में पला बड़ा हुआ हूँ, मेरा ये मानना है कि जो पंजाब का इथॉस है, जो पंजाब की धरोहर है, वो पंजाब, पंजाबी और पंजाबियत है। और हमारे गुरु साहब ने एक ही बात हमको सिखाई थी कि मानस की जात सभ्य एक पहचान।
कि अगर कोई जात है तो वो मानवता है। ये गुरु नानक जी ने पंजाब की जो पृष्ठभूमि है उसका जो बिल्कुल निचोड़ है वो ये है कि हम सब लोग को, लोगों को एक बराबरी के दर्जे से देखते हैं।
ठीक है, हाँ, उसमें कुछ गलत नहीं है।
और, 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 और
आपने जो कहा उस सबने उसका समर्थन किया, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, क्योंकि वो बयान किसी भी तरह से सही नहीं था।
देखिए, देखिए
लेकिन आप कह रहे हैं, देखिए आपने कहा ना कि आप जाति में यकीन नहीं करते, लेकिन इतनी जाति की राजनीति हो रही है मनीष जी, आपको भी एक बार तो ये कहना पड़ा ना, Brahmins are the new Jews,
वो तो उसको तो जेस्ट में कहा था, उसको it was, it was, it was, it was,
<laughs> के, के ब्राह्मण बेचारे यहूदी हो गए हैं आजकल, हर कोई उनके पीछे पड़ा रहता है।
देखिए, देखिए ऐसा है कि it was said in jest.
<laughs>
अब दिक्कत ये है कि कोई चीज़ अगर आप आ, एक व्यंग के तौर पे भी आ, सार्वजनिक तौर पे कहें तो उसके बीस मतलब निकलते हैं, वो चार पाँच घंटे के लिए चलचित्र के ऊपर एक अच्छी कहानी बनती है तो लोग उसको चला लेते हैं। तो इसीलिए मैंने कई, कई सालों से इवन ट्विटर के ऊपर, फेसबुक के ऊपर कोई ऐसी चीज़ कहनी बंद कर दी है जो अननेसेसरली सेंसेशनलाइज हो, क्योंकि, क्योंकि देखिए सवाल ये है कि हम जहाँ पर पले बड़े हुए, हमारा सदा से ये मानना रहा है कि जो मानवता है उस मानवता में एक मानव और दूसरे मानव में कोई फर्क नहीं है।
ओके,
और जब मैं पंजाब, पंजाबी और पंजाबियत की बात करता हूँ, वो एक ऐसा बुनियादी कॉन्सेप्ट है जो विचारात्मक तौर पर मेरे, मैंने पूरी तरह से इंटरनलाइज किया हुआ है।
ओके, नहीं तो हो सकता है कि आपको बुरा लगा हो, इतनी जाति की राजनीति हो रही है और आपने कह दिया हो यार आज ब्राह्मणों को कोई पूछता ही नहीं <laughs> वो तो बेचारे ऐसे हो गए, हर कोई ओबीसी, एससी, एसटी करता रहता है।
और इसलिए जब देखिए ऐसा है कि देखिए ऐसा है कि मेरे पिताजी एक ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए थे, मेरी माताजी एक जाट सिख परिवार में पैदा हुई है, मेरी शादी एक पारसी से हुई है।
हाँ, हाँ। <laughs>
तो इसलिए ये जो छोटी संकीर्ण सोच है इसमें आ, हमारा कभी विश्वास नहीं रहा है। हाँ। हम, हमारे घर, क्योंकि मेरी माताजी एक जाट सिख परिवार से थी, तो जब से मैं पैदा हुआ हूँ हमारे घर में श्री गुरु ग्रंथ साहब का प्रकाश रहा है। तो इसलिए you know, एक धर्म को दूसरे धर्म से अलग करके देखना, क्योंकि, क्योंकि देखिए मेरा ये मानना है कि भगवान एक है, उसको पहुँचने के रास्ते अनेक हैं।
और जो रास्ता जिसको ठीक लगता है उसको वो रास्ता अपनाने की पूरी आज़ादी होनी चाहिए।
हाँ। तो क्या कभी-कभी आप अनकंफर्टेबल हो जाते हैं जब हाल के कुछ महीनों में आपके नेता Rahul Gandhi हर दिन ओबीसी, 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 ओबीसी जाति गणना का मुद्दा उठाते हैं? जाति की राजनीति पर Congress ने यू टर्न मारा है बिल्कुल, और खुद Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह बात मानी कि महिला आरक्षण जब हम लाए थे हमें उसमें ओबीसी का कोटा रखना चाहिए था, हमसे गलती हुई।
देखिए, आपने शायद आ, मेरा एक लेख था जो मैंने हिंदू अखबार में लिखा था, जहाँ पे मैंने जातीय जनगणना का समर्थन किया था, और वो समर्थन करने का कारण ये था कि जो आज भी अंडर प्रिविलेज्ड हैं, जो आज भी मार्जिनलाइज्ड हैं, जिनको आ, मदद की ज़रूरत है, उनको मदद पहुंचाने के लिए उन मार्जिनलाइज्ड ग्रुप्स को आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है। तो ऐसा नहीं है कि मैंने जातीय जनगणना का कोई विरोध किया था। इनफैक्ट श्री Rahul Gandhi जी के इस मुद्दे को उठाने के दो साल पहले मैंने ये लेख लिखा था। अगर आप गूगल करोगे तो शायद 2021 का हिंदू में मेरा बड़ा लंबा आर्टिकल है और उसमें मैंने उन कारणों का उल्लेख किया है कि क्यों ये ज़रूरी है और इससे क्या फ़ायदा होने वाला है।
ओके, ओके,
तो इसलिए ये एक और बहस, एक और बहस है, क्योंकि देखिए <clears throat> जब ये सब कुछ शुरू हुआ 1990 में, तो मैं भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन का राष्ट्रीय अध्यक्ष था। तो जब ये मंडल की बहस शुरू हुई और स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्री विश्वनाथ प्रताप सिंह वो 27 प्रतिशत का नोटिफिकेशन लेके आए थे, और जब ये मामला उच्चतम न्यायालय में गया गया तो वो मेरा भी पहला केस था जिसमें मुझे अपीयर होने का मौका मिला था। तो एक मेरा काफ़ी एक लंबी स्टडी है इसके ऊपर, और आज you know वो समय नहीं है, हाँ हाँ तो आज समय नहीं है, पर नहीं मैं आपको बहुत विस्तार पूर्वक इसके फायदे और नुकसान दोनों गिना सकता हूँ।
ओके, नहीं नहीं फिर कभी करेंगे। नहीं ठीक है, ओके, ऑल राइट, नहीं वही ठीक है, आपने स्टैंड क्लियर कर दिया कि आप जाति गणना का समर्थन करते हैं तो फिर कोई बात ही नहीं है। एक और, आपने जब अदानी के मुद्दे पर जेपीसी की मांग हो रही थी, उसमें भी आपके दो तीन लाइनें थी जो आपने लिखा, उसमें से लोग BJP वाले उसे लेके उड़ गए कि आपने एक आशंका जताई थी कि हो सकता है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट हिंदुस्तान की बढ़ती हुई आर्थिक तरक्की को रोकने की एक साजिश हो, इसीलिए जांच सिर्फ अदानी की नहीं होनी चाहिए, जांच पूरी होनी चाहिए, हिंडनबर्ग की भी जांच होनी चाहिए।
देखिए, जब भी आप कोई संयुक्त संसदीय समिति बनाते हैं तो <clears throat> जो बात आपकी तरफ से कही जा रही है और जो बात दूसरी तरफ से कही जा रही है, आप दोनों को संज्ञान में लेते हैं। दिक्कत यह है कि कई लोगों की सोच बहुत संकीर्ण है। जब टू जी के ऊपर संयुक्त संसदीय समिति बनी तो वो संयुक्त संसदीय समिति सिर्फ टू जी के ऊपर नहीं बनी थी। संचार क्षेत्र में जितने फैसले लिए गए थे उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर 2009 तक जब न्यू टेलीकॉम पॉलिसी लाई गई और आ, 2009 तक जब टू जी का आवंटन हुआ, उन सारे फैसलों के ऊपर जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस थी उस संयुक्त संसदीय समिति की, उन्होंने उस सबको संज्ञान में लिया था। तो जब भी आप संयुक्त संसदीय समिति की मांग करते हैं, एक जिम्मेदारी का तकाजा है कि भाई ठीक है कि हमारा ये कहना है कि ये जो मार्केट मैनिपुलेशन हुई है, इस मार्केट मैनिपुलेशन की जांच होनी चाहिए। दूसरी तरफ तरफ का कहना है कि नहीं दी तो शायद साजिश है, तो इन दोनों के ऊपर एक इन्वेस्टिगेशन हो जानी चाहिए।
राइट, ओके,
दूध का दूध और पानी का पानी सामने आ जाएगा। तो मुझे मालूम है कि <clears throat> एक भारतीय जनता पार्टी के जो नेता हैं, जो अखबार पढ़ते जरूर हैं पर उसको समझते कम हैं, उन्होंने इस बात को ट्वीट किया था कि कई लोगों की ये दिक्कत होती है, है कि वो पढ़ते ज़रूर हैं पर समझते बहुत कम हैं।
हाँ, हाँ,
तो ये जो नासमझ लोग हैं, इनकी जो नासमझी है उसको मैं नकार देता हूँ।
ओके। राजनीति मनीष जी आपने तो परिवार में ही सीख ली होगी, क्योंकि आप तो ऐसे परिवार से आते हैं जहां आपके शायद मामा सांसद थे,
नहीं नहीं, मेरे पिताजी सांसद
पिताजी भी सांसद थे, शायद मामा भी आपके सांसद थे।
नहीं नहीं, मेरे <clears throat> मेरे नाना आ, स्वतंत्रता संग्राम में प्रजामंडल की स्ट्रगल में रहे थे और आ, बड़े लंबे समय उन्होंने आ, जो जो रियासतें थीं <clears throat> उनके महाराजाओं की जेल में उन्होंने बहुत समय बिताया था और उसके बाद बड़े साल पंजाब की कई सरकारों में वो मंत्री भी रहे, विधायक भी रहे।
राइट, ओके।
तो मेरे नाना जी
दादाजी आपके मंत्री रहे, नाना जी, नाना जी, ओके,
सरदार तीरथ सिंह उनका नाम था और अब तो वो <clears throat> चुनाव क्षेत्र संगरूर में आ गया है, एक समय लुधियाना में हुआ करता था, तो वो धूरी और महलकलां से चुनाव लड़ते थे।
राइट। तो आपने बचपन में सोच लिया था कि राजनीति में जाना है या वकालत करनी है, क्या करना है?
नहीं नहीं, एक्सीडेंट, प्योर एक्सीडेंट।
कैसे
मतलब आ, मेरी मे, मेरी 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 कोई मंशा नहीं थी राजनीति में आने की।
कैसे Congress से कैसे जुड़ गए थे?
मैं तो आठ दस घंटे स्विमिंग किया करता था, वाटर पोलो खेलता था, सो इसलिए आ, कोई ऐसी मंशा नहीं थी।
हाँ, तो हम्म,
ये तो बिल्कुल जिसे कहते हैं कि प्योर एक्सीडेंट। तो वो एक चीज़ दूसरी चीज़ से जुड़ती चली गई और आ, <clears throat> मैं इधर आ गया। बट अगर आप कहो कि मेरे मन में ऐसा कोई विचार था या ऐसी कोई आशा या आकांक्षा थी या ऐसी कोई एस्पिरेशन थी, बिल्कुल ज़ीरो।
नहीं तो स्पोर्ट्समैन बनना चाह रहे थे आप?
या वकालत?
नहीं, नहीं, देखिए, अब मैं आपको ये बात, बात कहूँ कि मेरे दिमाग में बिल्कुल क्लैरिटी थी कि मैं क्या बनना चाह रहा हूँ, ऐसे कोई क्लैरिटी नहीं थी।
नहीं थी।
हाँ, पढ़ रहे थे, उसके बाद एमबीए में एडमिशन ले लिया, उसके बाद वकालत कर कर ली, तो इसलिए ऐसी कोई प्री डिटर्मिन्ड क्लैरिटी नहीं थी।
तो कौन लाया था फिर आपको राजनीति में?
मैं आपको वक्त और समय,
वक्त <laughs> कोई ऐसा नेता जिसे देखकर आप आए हो Congress पार्टी से जुड़े हुए, ऐसे ही हो गया।
देखिए वक्त और समय वो ऐसे ही हो गया।
ओके। और पढ़ाई के समय कैसे स्टूडेंट थे आप? मतलब अच्छे मार्क्स आते थे, टॉपर थे मनीष जी बच स्कूल में, कॉलेज में?
भाई हमको तो कॉलेज पैसे दिया करता था एडमिशन लेने के, क्योंकि हमारी एडमिशन तो स्पोर्ट्स कोटे में थी, तो हमको हम कोई फीस नहीं देते थे, वो तो कॉलेज हमको वजीफ़ा देता था।
अच्छा, तो आप स्विमिंग और वाटर पोलो में इसका मतलब बहुत अच्छे थे।
सो इसलिए कॉलेज हमको वजीफ़ा देता था कि भाई हम उस कॉलेज के लिए खेलें। <laughs> तो इसलिए और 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 मैं ये मानता हूँ कि डीएवी कॉलेज चंडीगढ़ की ये उदारता थी कि उन्होंने आ, सिर्फ स्विमिंग और वाटर पोलो में नहीं, 11-12 ऐसे डिसिप्लिन्स थे जिसमें लोगों को इंकरेज किया, you know, लोगों को जो स्पोर्ट्समैन थे उनको आ, वो पकड़ पकड़ के अपने कॉलेज में एडमिशन दिलवाते थे और आ, उनकी जो स्पोर्टिंग एम्बिशंस थी उसको सपोर्ट करते थे।
ओके ओके।
और उस समय मैं आज से 40 साल पहले की बात कर रहा हूँ कि बहुत कम ऐसे संस्थाएँ थीं जिनकी इतनी दूरदर्शी सोच थी।
आप पर परिवारवाद का आरोप कभी लगा है मनीष जी? क्योंकि आपके, जैसा आपने बताया, नाना जी आपके मंत्री थे, फिर आपके पिताजी भी सांसद थे, आप पर परिवारवाद का आरोप या लग, या फिर अगर लगे तो आप क्या जवाब देंगे?
देखिए, ऐसा है कि आ, मैं आ, भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन से अग्रसर तौर पर अपने पिताजी की हत्या के बाद जुड़ा था। उनकी असैसिनेशन के बाद मैं अग्रसर तौर पर भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन एनएसयूआई से जुड़ा था। ये बात सही है कि उसी वर्ष मैं डीएवी कॉलेज चंडीगढ़ का उपाध्यक्ष चुना गया था। फिर हमारे जो अध्यक्ष थे उन्हों उनको किन्हीं कारणों जाना पड़ा तो मैं एक्टिंग प्रेसिडेंट हो गया। बट एक जो एक एक्टिव एसोसिएशन कहते हैं किसी राजनीतिक पार्टी के छात्र संगठन से, वो एसोसिएशन मेरा मेरे पिताजी के असैसिनेशन के बाद हुआ और मेरी नाना जी का देहांत उससे मेरे ख्याल 11 साल पहले हो गया था।
मैं इसी पे आ रहा था मनीष जी, वो सबसे आपके जीवन का मेरे ख्याल से मुश्किल दौर रहा होगा जब आपके पिताजी की हत्या हो गई।
देखिए, वो पंजाब के लिए बहुत मुश्किल दौर था। वो पंजाब के, मैं 19 साल का था, तो वो पंजाब के लिए एक बहुत मुश्किल दौर था।
आप कितने साल के रहे होंगे तब? वो दिन याद है आपको कि आपको कैसे खबर मिली थी?
नहीं नहीं, वो देखिए, उसमें मैं आपको इसको एक थोड़ा सा इसके परिप्रेक्ष्य में समझाना चाहता हूँ कि पंजाब में एक विचारधारा थी जिससे, जिसका नेतृत्व मेरे स्वर्गीय पिताजी करते थे, जिनका ये मानना था कि पंजाब की जो धरोहर है वो पंजाब, पंजाबी और पंजाबियत है। और आ, कुछ लोग और थे, उनका ये मानना था कि पंजाब की जो कल्पना है वो संकीर्ण और सांप्रदायिक होनी चाहिए। तो इन दोनों विचारधाराओं में एक बुनियादी फ़र्क था। <clears throat> एक सुरजीत पात्र का शेर है कि पहला वारिस शाह नूं वंडिया सी, जब पंजाब का बंटवारा हुआ, कि पहला वारिस शाह नूं वंडिया सी, हुण शिव कुमार दी बारी है, पुराने जख्म भुल गए, हुण नवियां दी तैयारी है। तो वो जो एक बुनियादी, बुनियादी लड़ाई थी उसमें, क्योंकि मेरे पिताजी इंटेलेक्चुअल भी थे, प्रोफेसर भी थे, राज्यसभा के नॉमिनेटेड मेंबर भी थे, तो उनका एक अपना उसमें स्वरूप था। तो जो लोग उनकी विचारधारा से इत्तेफाक नहीं रखते थे, उन्होंने <clears throat> 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को तो हमारे निवास स्थान चंडीगढ़ में आकर उनकी हत्या कर दी। वो उनके स्टूडेंट बन के आए कि हम उनके स्टूडेंट हैं, हम पटियाला से आए हैं, जहाँ से मेरे पिताजी और माताजी थे, और हम डॉक्टर साहब से मिलना चाहते हैं। सो सुबह छः, सवा छः बजे आए तो हमारी जो, जो लेडी थी जिनको जो घर को दगा देखभाल करती थी, हम माताजी कहते थे उनको, उन्होंने दरवाज़ा खोला, उन्होंने कहा कि हम डॉक्टर साहब से मिलने आए हैं। उन्होंने जाके मेरे पिताजी को बताया, उन्होंने कहा ठीक है ड्राइंग रूम में बिठाओ, मैं आता हूँ। वो उनको ड्राइंग रूम में बिठा दिया और जब मेरे पिताजी ड्राइंग रूम में गए तो उन्होंने उनको 9 गोलियाँ मार दी। तो इसलिए आ, आ, मैं ऊपर अपने बेडरूम में था।
आप कहां थे उस समय? तो आपने सुनी गोलियों की आवाज?
अब मेरे को लगा कि जैसे कोई गैस सिलेंडर फटा है, क्योंकि इस चीज़ का तो कोई उम्मीद नहीं कर रहा था कि दर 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 दर। तो जब तक मैं नीचे आया तो वो जिसने भी गोली मारी थी वो भाग चुका था।
एक ही, एक ही था,
नहीं, तीन थे, तो एक गाड़ी चला रहा था।
एक ने गोली चलाई।
अब एक ने चलाई, दो ने चलाई, ये, ये वो अपना क्लैरिटी नहीं है <clears throat> क्योंकि जब वो आ, जब उन्होंने गोली चलानी शुरू की तो मेरी माताजी जो उनका बेडरूम नीचे ही था मेरे फादर और मदर का, वो भागती आई अपने बेडरूम से और आ, उन्होंने उसको पकड़ लिया। और आ, जब पकड़ लिया तो उसने झटका के उनको फेंका और उनको शूट करने की कोशिश की, पर तब तक गोलियां ख़त्म हो गई थी। तो उन्होंने जितनी भी मेरे ख्याल माउज़र में नौ गोलियां थी वो सारी क्या कहते हैं मेरे पिताजी पे चला दी थी। तो जब तक मैं नीचे आया तो वो सोफ़े को पकड़ के अपने आप को संभालने की कोशिश कर रहे थे। तो क्योंकि मेरी मदर डॉक्टर थी, पीजीआई चंडीगढ़ में थी और हम वही डॉक्टर्स कॉलोनी में रहते थे, तो मेरी मदर उनको गाड़ी में डाल के हॉस्पिटल ले गई और मेरे को कहा कि जो जिन डॉक्टर्स की ज़रूरत थी उनको घर से इकट्ठा करके ले आओ। सो जब तक आ, मैं उनको लेके गया, डॉक्टर्स ने बहुत कोशिश की, पर वो डैमेज इतना था कि आ, उनकी कोशिश के बावजूद वो नहीं बच पाए।
आज भी याद करते होंगे आप उस दिन को, वो दिन कहाँ ऐसे याददाश्त से चला जाता है।
<clears throat> देखिए, ऐसा है कि मैं कोशिश करता हूँ कि उसके बारे में ना बात करूँ। आपने पूछ लिया तो मैंने उसका जवाब दे दिया, पर आ, आ, मेरी कोशिश ये रहती है कि आ, इस चीज़ को अगर आ, मैं अपने दिलो दिमाग में दबा के रखूं तो वही ज़्यादा बेहतर है। मैंने आ, पिछले चालीस साल में शायद ये दूसरी बारी है कि इस घटना के बारे में सार्वजनिक तौर पे आ, कोई चर्चा की हो।
तो वो सारे जो पुराने पंजाब के इतिहास के तथ्य हैं उनके बारे में आपकी क्या राय है? जैसे ऑपरेशन ब्लू स्टार है,
मैं किताब मैं किताब लिख रहा हूँ उसके ऊपर, पिछले पिछले दस पंद्रह साल से वो किताब लिख रहा हूँ और एक दिन उसको ज़रूर पब्लिश करूँगा।
हाँ।
उस पर एक मेरा अपना परिप्रेक्ष्य है कि वो जो सारा <clears throat> सारा एक घटनाक्रम था वो क्यों हुआ, और काफ़ी मैंने इसके ऊपर पिछले दस पंद्रह साल में रिसर्च की है। तो एक समय आएगा कि वो किताब ज़रूर मैं सार्वजनिक करूँगा, क्योंकि अभी एक दूसरी किताब हमने अपने पब्लिशर्स को दे दी है, वो एक बार पब्लिश हो जाए तो उसके बाद चुनाव के बाद इसके ऊपर भी एक बार
जब किताब आएगी तब मैं आपसे डिटेल में इस पर जरूर बा, <laughs> बात करना चाहूंगा, क्योंकि आपका एक पर्सपेक्टिव है।
देखिए मैं आपको मोटा मोटा बता दूं।
हाँ,
देखिए, <clears throat> Bharat में जो डिस्टरबेंस हुई उसकी जो जड़ है वो उन्नीस सौ इकहत्तर की बांग्लादेश की लिबरेशन की लड़ाई में है।
जब हमने बांग्लादेश की संरचना की, उसके बाद जनवरी 1972 में मुल्तान में एक कॉन्फ्रेंस होती है, उसका नाम उसको कहा जाता है मुल्तान कॉन्फ्रेंस। उसमें प्रधानमंत्री ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और जो पाकिस्तान का नेशनल सिक्योरिटी लीड था उसमें शामिल था। मेरे ख्याल 24 जनवरी 1972, अगर मेरे को आ, वो तारीख ठीक से याद है, उसमें दो फैसले लिए गए। एक फैसला कि पाकिस्तान परमाणु बम बनाएगा, we will eat grass but we'll get a nuclear bomb, और दूसरा फैसला कि that we'll bleed India with a thousand cuts. तो इसलिए आ, अगर आप 1975 से लेकर आ, जो पंजाब में घटनाएं घटी या उसके बाद जो जम्मू कश्मीर में घटनाएं घटी, उसको आप उस परिप्रेक्ष्य से देखें तो आपको सब चीज़ बहुत साफ हो जाती है। क्योंकि आ, पाकिस्तान की जो फौज है, पाकिस्तान की फौज के दिलो दिमाग के ऊपर जो बांग्लादेश की संरचना है वो एक बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल स्कार है और वो उस चीज़ से उभर पाए ही नहीं। और जब तक पाकिस्तान की फौज उस चीज़ से उभर नहीं पाएगी, दक्षिण एशिया में कभी शांति नहीं हो पाएगी।
इसी से रिलेटेड एक और सवाल, उसके बाद हमारा रैपिड फायर राउंड। आपने सुना होगा रैपिड फायर के बारे में, गूगली आएगी उसमें, पर आप स्पोर्ट्समैन हैं, मुझे पता है आप फ्रंट फुट पे खेलेंगे। अब जब ऑपरेशन ब्लू स्टार और खालिस्तान, पंजाब, इन सब का जिक्र हो रहा है, तो 1984 के जो सिख दंगे थे इंदिरा गांधी की हत्या के बाद, उस पर जाहिर है Congress पार्टी ने कई बार माफी भी मांगी है। आपको लगता है वो मुद्दा खत्म हो जाना चाहिए माफी मांगने के बाद, या अभी भी वो परेशान करता है?
देखिए, जो हुआ वो अत्यंत ही दुर्भाग्यपूर्ण, दुखद, निंदनीय और उसकी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। देखिए, किसी भी सभ्य समाज में, किसी भी सिविलाइज्ड मुल्क में वो नहीं होना चाहिए था। मैं इसीलिए जब पंजाब, पंजाबी, पंजाबियत की बात करता हूं, देखिए हिंदू और सिख, हिंदुओं का और सिखों का नौ मास का साथ है, right? It's like the nails in the flesh. Delhi में जो बहुत ही आ, आ, शर्मसार आ, दंगे हुए या नरसंहार हुआ, पर सिखों ने कोई पंजाब में रिटेलिएट नहीं किया। देखिए, क्योंकि ये, और इसलिए इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं, और ना ही मैंने कभी इस चीज़ की जस्टिफिकेशन देने की कोशिश की। ठीक है, 1980 से लेके 1984 तक आ, बहुत सारे हिंदुओं को बसों से निकालकर लाइन में खड़ा करके मारा गया, पर उसका दोषी कोई है तो उसका दोषी आईएसआई और पाकिस्तान है, क्योंकि आईएसआई और पाकिस्तान का ये मंसूबा था कि हिंदू और सिखों में फर्क पैदा करो।
ओके, ओके,
और आज भी अगर पंजाब की और मुल्क की एकता और अखंडता की सबसे बड़ी कोई इंश्योरेंस पॉलिसी है वो पंजाब की हिंदू सिख एकता है। और जो भी उस हिंदू सिख एकता को तोड़ने की कोशिश करता है वो पंजाब का ही दुश्मन नहीं है, वो देश का दुश्मन है।
एब्सोल्युटली, बिल्कुल सही। रैपिड फायर राउंड से पहले <laughs> एक और सवाल रह गया मनीष जी, जो कि जब भी आता है आपकी चर्चा बहुत होती है, और वो है 2012 का भारतीय सेना के general lieutenant general V K Singh द्वारा किया गया तख्ता पलट का प्रयास, जो कि एक अखबार में छपा और उसके बाद बवाल हो गया था देश में। आपकी सरकार थी उस समय, आप आईएनबी मिनिस्टर थे, आप नहीं, 11 की बात है।
मैं नहीं था, 2011 की बात है।
लेकिन आपने उस पर साफ-साफ कहा, आपने कहा कि हाँ इस तरह की कोशिश हुई थी, आर्मी की दो यूनिट्स निकली थी दिल्ली की तरफ, जिस पर जनरल वी के सिंह ने कहा उन्हें कुछ नहीं पता है, ऐसे ही बोल रहे हैं।
<clears throat> देखिए, उस घटना के बारे में बहुत ही विस्तार पूर्वक जो मेरी पिछली किताब थी ten flash points twenty years national security situations that impacted India, उसमें मैंने बहुत विस्तार पूर्वक उसके बारे में लिखा है। तो अब वो बात पुरानी हो गई है, उसको वहीं छोड़ देना चाहिए। अगर आपको उसमें दिलचस्पी है तो आप किताब ज़रूर पढ़ लीजिए, मैं आपको भेज दूंगा।
डन डन, तो मैं किताब लेके आऊंगा। <laughs> पर हाँ, मनीष जी ने जैसा मैंने कहा कभी अपने करियर में किसी से डरे नहीं है और इसीलिए किताब में सब कुछ लिख दिया था। मैं चाहता हूं कि इस रैपिड फायर राउंड में भी मनीष जी बिना डरे बेबाक तरीके से <laughs> जवाब देंगे। Rapid fire round, Manish Tewari, पहला सवाल आपके लिए, देश का सबसे बड़ा अच्छा वकील मनीष तिवारी किसे मानते हैं?
जिनकी आ, दो दिन पहले जिनका देहांत हुआ, फली नरीमन साहब, देखिए वो उनसे आ, बड़ा लीगल ल्यूमिनरी मुझे नहीं लगता कि वर्तमान भारत के इतिहास में आ, कोई रहा हो, और he is a big loss to the legal fraternity.
ओ नारीमन साहब। ओके ओके okay, अगला सवाल, देश का सबसे अच्छा वक्ता आप किसे मानते हैं, सबसे अच्छा बोलने वाला नेता?
देखिए, <clears throat> एक हिंदी की कहावत है कि जब वक्ता प्रवक्ता बन जाता है तो ऐसा लगता है जैसे करेले पे नीम चढ़ा हो गया। <laughs> तो, तो अब करेले पे नीम चढ़ो का आप जिक्र नहीं करें तो बेहतर है।
<laughs> ओके, बेस्ट पॉलिटिकल माइंड हिंदुस्तान में आप किसका मानते हैं? कभी अहमद पटेल का जिक्र होता था, फिर शरद पवार का जिक्र होता था, आपके हिसाब से कौन है? कभी कभी अमित शाह का नाम लिया जाता है।
देखिए, भारत में जो सबसे बेहतरीन राजनीतिक माइंड था वो मोहनदास करमचंद गांधी, महात्मा गांधी थे।
हाँ, ओ
कि कभी किसी ने इस बात की कल्पना करने की कोशिश नहीं की कि जब you know संवाद के संचार के कोई साधन नहीं हुआ करते थे, जब ये देश में 90% लोग असाक्षर थे, उस समय उसने एक पूरे मुल्क को जगाकर खड़ा कर दिया और एक ऐसा अहिंसा का तजुर्बा किया जो दुनिया के इतिहास में कभी हुआ ही ना हो।
ठीक है, ओके। अब, अब मनीष जी, आपको मैं कोई भी टॉपिक दूंगा आप दो घंटा बोल सकते हैं, लेकिन रैपिड फायर राउंड में शर्त यह है कि छोटा <laughs> छोटा जवाब देना है।
ओके ओके ओके।
ओके, देश का best chief minister Manish Tewari किसे मानते हैं?
सरदार प्रताप सिंह कैरों। सरदार प्रताप सिंह कैरों से बेहतर मुख्यमंत्री मुझे नहीं लगता कि आ, कोई रहा।
ओके, और अगर पंजाब के बाहर पूछूं तो?
देखिए, उसके ऊपर मैंने आ, कभी अपने माइंड को अप्लाई नहीं किया है, बट मेरा यह मानना है कि सरदार प्रताप सिंह कैरों बहुत बेहतरीन मुख्यमंत्री थे।
ठीक है, ओके। और देश का बेस्ट प्राइम मिनिस्टर किसे मानते हैं?
पंडित जवाहरलाल नेहरू।
ओके, आपने तो मनमोहन सिंह के साथ काम भी किया है।
देखिए, <clears throat> पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस देश की नींव रखी थी। आज आप नेहरू को जितनी मर्जी गाली दे दे दे, दे लीजिए, पर अगर इस आज ये देश उस मकाम पे पहुंचा है कि जिसके ऊपर हम और आप अपने मुल्क के ऊपर गर्व करते हैं, तो उसकी नींव और बुनियाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी।
ओके, ठीक है। और BJP का बेस्ट प्राइम मिनिस्टर चुनने को कहा जाए तो, या गैर कांग्रेसी चुनने को कहा जाए तो?
देखिए, इसके ऊपर मैंने कोई अपना ज़्यादा एप्लीकेशन एप्लीकेशन ऑफ माइंड नहीं किया है, तो मैं इसका इसका जवाब नहीं दूंगा।
सोच खर्च नहीं की। <laughs> ओके, बेस्ट Congress अध्यक्ष मनीष तिवारी के हिसाब से कौन रहा है?
देखिए, Congress के कहते हैं बहुत एक लंबी परंपरा रही है, बहुत वरिष्ठ लोग Congress पार्टी के अध्यक्ष रहे हैं। अगर आपने ये सवाल मुझसे पूछने थे तो अगर मुझे थोड़ा सा समय दे देते, because ये ऑफ the bat इनका जवाब देना सही नहीं है।
ठीक है, ओके, ठीक है, ओके। देश का सबसे मेहनती नेता मनीष जी किसे मानते हैं? जैसे लोग कहते हैं, BJP वाले कहते हैं मोदी जी हैं, तीन सौ पैंसठ दिन काम करते हैं, दिन में अठारह उन्नीस घंटे काम करते हैं, एक भी छुट्टी नहीं लेते।
देखिए, मैं मैं सबसे मेहनती नेता राजनीतिक कार्यकर्ता को मानता हूं, क्योंकि अगर इस देश में लोकतंत्र जीवित है, चाहे वो किसी पार्टी से संबंधित हो, वो इस देश का राजनीतिक कार्यकर्ता है। ना जिसको तनख्वाह मिलती है, ना जिसको पेंशन मिलती है, ना उसको सहूलत मिलती है, और वो है जिसने इस देश की लोकतंत्र को जीवित रखा है।
सबसे जुझारू नेता आप किसे मानते हैं? रेजिलियंस, परसिवियरेंस जिसमें सबसे ज्यादा हो।
देखिए, अगर स्वर्गीय प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी, क्योंकि रेजिलियंस और परसिवियरेंस की अगर आप बात करो कि जो अमेरिका के खिलाफ खड़ी हो गई, <clears throat> जो सातवें बीड़े के खिलाफ खड़ी हो गई, जिसने बांग्लादेश की संरचना कर दी, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद दक्षिण एशिया का भौगोलिक मैप बदल दिया, तो वो तो परसिवियरेंस और परसिस्टेंस ही थी।
ओके, और सबसे लोकप्रिय नेता हिंदुस्तान में आज तक आपके हिसाब से?
मुझे लग रहा है आप महात्मा गांधी कहेंगे।
देखिए, इस, इस, you know, ये, ये, ये रिलेटिव है, Because आपके <clears throat> बहुत सारे लोग रहे हैं जिनको इस देश ने बहुत प्यार और आदर और सत्कार दिया है।
हाँ। भाई, सीटें तो सबसे ज्यादा राजीव गांधी की आई थी, लेकिन अगर लोकप्रियता देखी जाए, महात्मा गांधी ने चुनाव नहीं लड़ा तो कह नहीं सकते, पर आपने कहा ना जैसे पूरे देश को उन्होंने जोड़ दिया था बिना संचार माध्यमों के।
देखिए, मैं, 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 मैं इसीलिए आपको कह रहा हूं कि ये जो बाइनरीज है ना, येस और नो की, <laughs> ये बाइनरीज, आ, कुछ उम्र के बाद, और, आ, वैसे मैं इतना बुजुर्ग नहीं हुआ हूं, पर कुछ उम्र के बाद you know कुछ मुश्किल हो जाती है।
ओके। आप तो दिल्ली में भी रहते हैं, काफी समय बिताते हैं क्योंकि आप प्रैक्टिस करते हैं मनीष जी सुप्रीम कोर्ट में। दिल्ली का बेस्ट सीएम आप किसे मानते हैं अब तक का, या सोचा नहीं?
देखिए, मेरा, मेरा यह मानना है, क्योंकि आपने एक बहुत बुनियादी सवाल पूछ लिया है कि अगर आप सही में दिल्ली के मुख्यमंत्री को काम करने का मौका देना, देना चाहते हैं, चाहे वो किसी भी दल से संबंधित हो, तो या तो दिल्ली को पूर्ण दर्जा दे दीजिए, पूर्ण राज्य का दर्जा दे दीजिए कि उसके पास पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर हो। ये जो एक आ, ये जो हाफ स्टेट बनाया हुआ है, इससे मुझे
हाफ स्टेट, पर शीला जी ने तो इसी में बहुत बढ़िया काम किया था, तीन तीन बार बनी हो।
देखिए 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 ये कोई दो राय नहीं है कि स्वर्गीय श्रीमती शीला दीक्षित जी ने दिल्ली का स्वरूप बदल दिया था। और आ, मेरा यह मानना है कि अगर दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा हो, और क्योंकि नेशनल कैपिटल होने के कारण उसमें एक दिक्कत आती है, तो जो दिल्ली की तरक्की या दिल्ली की प्रोग्रेस हुई है वो कहीं ज़्यादा होती। और आज ये सबसे बड़ी समस्या क्या है, आप भी दिल्ली में रहते हो, मैं भी दिल्ली में रहता हूँ, you know 500 AQI,
हाँ,
आप you know बोलने में तकलीफ होती है, आप रोज़ क्या कहते हैं जहर अंदर आपने अंदर ले लेते हो, तो किस तरह की राष्ट्रीय राजधानी है?
एक और, एक और गुगली डालूं मनीष जी?
हाँ बोलिए।
Arvind Kejriwal को 10 में से कितने नंबर देते हैं सीएम के तौर पर?
देखिए, <clears throat> मैं कोई नहीं होता नंबर देने वाला, पर ये ज़रूर कह, ये, ये, ये बात तो सही है कि एक बहुत बड़ी बहुमत के साथ उनको दिल्ली के दिल्ली की जनता ने मुख्यमंत्री बनाया है।
और एक बार नहीं, कई कई बार। तो Congress को जीरो पे ले आइए, बताइए, खत्म कर दिया एकदम वहां।
देखिए, ये जो आ, जीरो और हीरो वाली बात है, ये मैं इसको ज़्यादा तरजीह नहीं देता।
ये चलता रहता है। <laughs> अच्छा, लेकिन भगवंत मान को तो आपने जज किया होगा ना, उनको 10 में से कितने नंबर देते हैं?
देखिए, ऐसा है कि आ, पाँच साल का कार्यकाल पूरा हो जाए, फिर वो जो फैसला है वो पंजाब की जो वो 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 देखिए, लोकसभा चुनाव में तो बहुत सीधा है कि ये भारत के संविधान को, भारत का जो बुनियादी स्वरूप है, उसको बचाने की लड़ाई है।
अरे तो पर लोकसभा चुनाव में आप क्या कहेंगे जाके जब वोट मांगेंगे? हाँ,
ये कोई पंजाब की सरकार बदलने की लड़ाई थोड़ी है।
Okay
वो जो पंजाब की सरकार है वो तो पंजाब की जनता 2027 में फैसला करेगी।
okay
ये दिक्कत ये है इस मुल्क में कि हम ये भूल जाते हैं कि ये पंचायत का चुनाव है, ये ब्लॉक समिति का चुनाव है, ये म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव है, विधानसभा का चुनाव है कि लोकसभा का चुनाव है, और हम भूल जाते हैं, लोग नहीं भूलते हैं।
okay okay ओके। <coughs> सिद्धू जी से कैसे रिश्ते हैं आपके, नवजोत सिंह सिद्धू से?
बहुत मधुर रिश्ते हैं, बहुत मधुर रिश्ते हैं।
अच्छे रिश्ते हैं?
हाँ।
कैसा काम किया सिद्धू जी ने अभी तक पंजाब में Congress के लिए? पहले BJP में थे वो।
देखिए, ऐसा है कि अब किसी व्यक्ति विशेष की कोई मैं मूल्यांकन नहीं करना चाहता। आपने एक सवाल पूछा था कि कैसे रिश्ते हैं, मैंने उसका जवाब दे दिया कि बहुत मधुर रिश्ते हैं।
हाँ। <laughs> ठीक है, ओके मनीष जी, मानना पड़ेगा, दाद देनी पड़ेगी आपकी, आपने बहुत बहादुरी से, बहुत बेबाकी से सारी गुगली भी के लिए आपने इशारों इशारों में ये तो कह दिया कि पंजाब में माहौल बदल गया है और इस बार लोकसभा चुनाव में विधानसभा चुनाव वाला नतीजा नहीं आएगा। मतलब मान लें कि वहां Congress सारी सीटों पर लड़ने जा रही है, ये क्लियर है, और सारी सीटें जीतेगी।
<clears throat> देखिए, मैं आपको पंजाब को एक परिप्रेक्ष्य में बताना चाहता हूँ। <clears throat> Punjab की त्रासदी मैं इससे पीछे से शुरू करता हूँ। देखिए, जब भारत का विभाजन हुआ तो वो भारत का विभाजन नहीं हुआ था, वो भारत के दो राज्यों का विभाजन हुआ था, पंजाब का और बंगाल का। और बंगाल में नुकसान कम हुआ क्योंकि वहाँ पे महात्मा गांधी जी ने जाके अपना डेरा जमाया था और उन्होंने हिंदू मुसलमान सद्भाव को कायम करने की कोशिश की। पंजाब में दिल्ली से लेके पेशावर तक बहुत नुकसान हुआ, हिंदू मुसलमान सिख 20 लाख से ज़्यादा लोग विस्थापित हो गए, सॉरी 2 करोड़ से ज़्यादा लोग विस्थापित हो गए, 20 लाख से ज़्यादा लोग मारे गए। और इसलिए जो पंजाब बना उसके बाद, उस पंजाब में लोगों ने एक बार फिर से अपनी ज़िंदगी शुरू करने की कोशिश की। उसके बाद पंजाबी सूबे का आंदोलन शुरू हो गया, तो जो एक महापंजाब था जो दिल्ली से आ, लेके आपके अमृतसर तक था, उसको 3 राज्यों में बांट दिया गया, उधर हिमाचल प्रदेश तक जाता था। तो एक बहुत ही संकीर्ण और सुंगड़ा हुआ पंजाब रह गया, जिसको पंजाबी में सुंगड़ा हुआ पंजाब कहते हैं। और पंजाब में जो क्रॉस पॉलिनेशन ऑफ आइडियाज़ हैं, क्योंकि बहुत डायस्पोरा बाहर रहता है, वो बहुत ज़्यादा है। और इसलिए आप अगर पंजाब के चुनाव को एक परिप्रेक्ष्य में देखें तो वहाँ पे रिजल्ट्स बहुत ड्रामेटिक आते हैं।
हम्म, हम्म,
वहाँ पे ये नहीं है कि भाई हाँ, और ये भी नहीं है कि जो हार रहा है वो रिस्पेक्टेबली हार रहा है।
एक जीत रहा है तो जीते जा रहा है, हाँ, वो हारता रहेगा,
भाई हमारे लोग किसी को ऊपर भी बहुत जल्दी चढ़ाते हैं <laughs> और नीचे भी करके उतनी जल्दी उतारते हैं।
हाँ, हाँ, हाँ,
ये पंजाब की फितरत है। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि भाई किसी ने परफॉर्म किया है, किसी ने नहीं परफॉर्म किया है। Basically we are an impatient people.
Right.
हमारी जो अटेंशन या पेशेंस स्पैन है वो बहुत कम है। अगर किसी ने डिलीवर किया है तो ज़रूर क्या कहते हैं उसकी पीठ थपथपाते हैं। पर अमूमन अगर आप पिछले तीस साल या उन्नीस सौ बानवे से जब से चुनाव दोबारा शुरू हुए आतंकवाद की लहर के बाद, अगर आप देखें एक्सेप्ट एक बार जब अकाली BJP अलायंस ने रिपीट किया था दो हज़ार सात के बाद दो हज़ार बारह में जीत के आए, पंजाब में हर बारी सरकार बदली है। देखिए दो हज़ार बाईस में जब पंजाब का चुनाव हुआ तो कोई ये कल्पना नहीं कर रहा था कि आम आदमी पार्टी की बानवे सीटें आएंगी। कोई सर्वे ये नहीं बता रहा था, कोई विश्लेषण ये नहीं बता रहा था। आज जरूर आम आदमी वाले ये कहते हैं कि हमको मालूम था, चलो दूसरी बात है। पर जब मॉडल कोड ऑफ कॉन्डक्ट लगा, चुनाव की घोषणा हुई, उसके बाद माहौल बहुत तीव्र गति से बदला और उतनी ही तीव्र गति से दो साल बाद आज पंजाब में फिर माहौल बदला हुआ है। तो इसलिए ये एक जो बुनियादी फर्क आया है, वो बुनियादी फर्क ये आया है कि जब से मैस मीडिया का प्रोलिफरेशन और ख़ासकर आपके सोशल मीडिया का प्रोलिफरेशन बहुत ज़्यादा हो गया है, तो किसी चीज़ की शेल्फ लाइफ दो साल दो घंटे से ज़्यादा नहीं रह गई है। जो लोगों का अटेंशन स्पैन है वो एक मिनट से ज़्यादा नहीं रह गया है। अब आप अब हम चुनाव लड़ेंगे कल को, तो जब हम अपने लोगों से बात करते हैं तो कहते साहब ये जो आपने 25 मिनट 30 मिनट घंटे की स्पीच लोकसभा में दी हुई है, इसका कोई मतलब नहीं है, इसकी एक मिनट की रील बनाइए।
<laughs>
राइट? सो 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 इसलिए सो इसलिए जो अटेंशन स्पैन है वो इतना कम हो गया है और it has become, I mean मतलब इंस्टेंट कॉफी से भी
हाँ, तो आप बनाते हैं रील? हाँ, करेक्ट। <laughs> पर आप तो काफी एक्टिव रहते हैं सोशल मीडिया पर।
मैंने मैं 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 नहीं नहीं पर मैं सी सी मैं तो लिखता भी हूँ, तो इसलिए मैं हर पंद्रह दिन या हर हफ्ते एक ना एक लेख किसी न किसी अखबार में लिखता ही हूँ, मेरा रेगुलर कॉलम भी छपता है।
मैं वही बता रहा हूं कि आपने तो बहुत सही अडेप्ट भी किया है। हाँ, हाँ, हाँ,
पर मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि you write a thousand words, या आप क्या कहते हैं एक घंटे की इंटरव्यू करें, या आप लोकसभा में किसी भी चीज़ के ऊपर एक गंभीर भाषण दें, आज आकांक्षा ये है, एक्सपेक्टेशन ये है कि साहब उसको एक मिनट की रील में कन्वर्ट कर दीजिए।
हाँ, हाँ, थोड़ा जल्दी बताओ यार, टाइम नहीं है।
<laughs> ए, एक मिनट की रील में कन्वर्ट।
<laughs> थोड़ा जल्दी बताओ।
सो इसलिए you know बिल्कुल ही <clears throat> मैं नहीं बनाता, पर हाँ क्या कहते हैं, हमारे हमारे लोग ज़रूर बनाने की कोशिश करते हैं।
आप बनाते हैं रील वैसे? आपके लिए आपकी टीम बनाती है ना? तो इस बार मान लें कि Congress उलटफेर करेगी।
देखिए पंजाब,
तेरह सीटें हैं और तेरह बहुत इंपॉर्टेंट सीटें होंगी इस बार, खासतौर से Congress के लिए।
देखिए देखिए पंजाब में इस समय एक बहुत व्यापक आ, किसान आंदोलन फिर से आ, अग्रसर है और जो किसानों की मांगे हैं वो बिल्कुल जायज़ हैं, क्योंकि यही वायदा उनके साथ अक्टूबर 2021 में किया गया था, जब वो चार आ, किसानी कानून, जिनको पंजाब में काले कानून कहते हैं, उनको वापस लिया गया था। और वो वायदा ये था कि हम एमएसपी के ऊपर कानून बनाएंगे और बाकी जो मांगे थी वो पूरी करेंगे। अब पिछले दो साल से वो हुआ नहीं और आ, उसके ऊपर जब आ, किसान अपनी बात कहना चाहते हैं तो आप उनके ऊपर टीयर गैस छोड़ रहे हैं, बैरिकेड लगा रहे हैं, सड़क के ऊपर कील बिछा रहे हैं। एक आ, हमारा नौजवान बठिंडा से उसकी उसकी मौत हो गई और इसलिए पंजाब एक बार फिर से बहुत टर्मोइल में है। और इस टर्मोइल का जो नतीजा है वो चुनावी रूप से क्या होगा ये कहना मुश्किल है। पर एक बात बिल्कुल तय है जो आज लग रहा है कि पंजाब में पांच पार्टियां चुनाव लड़ेंगी, आम आदमी पार्टी, Congress, BJP, अकाली दल और बीएसपी। तो इसलिए ये चार तरफा नहीं पांच तरफा मुकाबला होगा, क्योंकि अकाली दल और BJP बहुत कोशिश कर रहे थे चुनाव का गठबंधन करने की, पर आ, मुझे नहीं मुझे नहीं लगता कि जिस तरह का माहौल पंजाब में है और ख़ासकर पंजाब के ग्रामीण इलाकों में है कि अकाली दल ये हिम्मत हिम्मत जुटा पाएगा कि BJP के साथ जिनका इनका अलायंस नाइन्टी नाइन्टी सेवन से इनका अलायंस है, नाइन्टी सेवन से लेकर दो हज़ार बीस तक इनका चुनावी गठबंधन रहा, मुझे नहीं लगता कि वो चुनावी गठबंधन ये दोबारा से बरकरार कर पाएंगे।
अभी तक तो हुआ नहीं है, रिस्क लेगा।
वैसे सियासत में कुछ भी कहना बहुत मुश्किल रहता है, <laughs> पर आज के हालात में जो मुझे लग रहा है कि पांचों पार्टियां अलग-अलग लड़ेंगी।
ओके, और आपको लगता है लेकिन मेन फाइट Congress और आम आदमी पार्टी के बीच ही होगी, या था, या अकाली दल भी आपको लगता है इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा?
देखिए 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 ये हर चुनाव क्षेत्र के अलग-अलग समीकरण है और जब आपके फाइव वे फाइट होगी तो कौन प्रति जो कौन कैंडिडेट है, कौन नुमाइंदा है, उसके ऊपर भी बहुत निर्भर करेगा।
ओके,
क्योंकि जब पिछला चुनाव था, जैसे श्री आनंदपुर साहिब में जहाँ से मैं जीत के आया, तो अकाली दल भाजपा के साथ हमारा डायरेक्ट फाइट थी।
ठीक है,
उसमें क्या कहते हैं आम आदमी पार्टी और कोई भी लड़ रहे थे इलेक्शन, बीएसपी भी लड़ रही थी, बट वो कहीं पे आ, उस गिनती में नहीं थे।
नहीं थी, हाँ, छोटे पार्टी
<clears throat> आज के समीकरण में जब पांच पार्टियां लड़ेंगी तो समीकरण बदले हुए होंगे। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि एक बार ये चुनाव की घोषणा हो जाए, कभी-कभी मुल्क का माहौल, जो मुल्क का मूड है वो इतनी जल्दी बदलता है कि उसको प्रिडिक्ट करना किसी के लिए भी इतना आसान नहीं रहता।
ओके,
Thank you very much, pleasure.
thank you so much Manish ji, thank you so much.